Hi everyone, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं B PHARMACY सिक्स सेमेस्टर का Biopharmaceutics and pharmacokinetics का यूनिट टू एलिमिनेशन। ठीक है, एलिमिनेशन का ये जो है ये पार्ट टू है। इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा था कि एलिमिनेशन के कौन कौन से स्टेप्स होते हैं। तो एलिमिनेशन के दो स्टेप्स है। पहला जो है हमारा वो है हमारा बायो ट्रांसफॉर्मेशन, जिसके बारे में हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, और दूसरा जो स्टेप है एलिमिनेशन का वो है हमारा excretion, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। excretion एक ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू जो ड्रग होती है या फिर ड्रग के जो मेटाबोलाइट्स फॉर्म हुए हैं वो बॉडी के अंदर से बॉडी के बाहर मूव करते हैं। ठीक है, तो excretion को हम लोग डिफाइन कर सकते हैं कि a process by which drug या और metabolites are irreversibly transferred from internal environment to external environment, यानी कि एक ऐसा प्रोसेस जिससे ड्रग्स या फिर जो ड्रग के मेटाबोलाइट्स हैं वो इंटरनल एनवायरनमेंट से यानी कि बॉडी के अंदर से बॉडी के बाहर ट्रांसफर होते हैं इरिवर्सिबल, यानी कि जब एक बार बॉडी के अंदर से बॉडी के बाहर ट्रांसफर हो चुके हैं तो वापस से बॉडी के बाहर से अब अंदर नहीं जा सकते। ठीक है, तो इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं excretion. उसके बाद नेक्स्ट हमारा excretion जो है वो दो टाइप्स का होता है। ठीक है, पहला जो होता है वो हमारा होता है renal excretion और दूसरा जो होता है वो हमारा होता है नॉन renal excretion. तो renal excretion जो होता है अगर ड्रग का या फिर उसके उनके मेटाबोलाइट्स का जो excretion है वो अगर किडनीज के थ्रू होता है, ठीक है, तो उसको हम लोग बोलते हैं renal excretion. और किडनी के अलावा हमारी और भी साइट्स excretion की, जैसे हमारा लंग्स हो गए, बिलियरी सिस्टम के थ्रू excretion होता है, हमारा इंटेस्टाइन के थ्रू excretion होता है, सलाइवरी ग्लैंड्स के थ्रू excretion होता है, स्वेट ग्लैंड्स के थ्रू excretion होता है। ठीक है, तो इस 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 सभी टाइप के excretion को हम लोग बोलते हैं नॉन renal excretion. ठीक है, यानी कि renal excretion तो हमारा जो किडनी से excretion हुआ और नॉन renal excretion मतलब किडनी के अलावा जो भी और साइट्स हैं excretion के जहाँ से excretion हो रहा है वो हमारा हो जाएगा नॉन renal excretion. तो किडनीज के थ्रू जो excretion होता है ड्रग्स का, उसमें तीन स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। पहला जो स्टेप होता है वो होता है हमारा glomerular filtration, दूसरा जो स्टेप होता है वो होता है एक्टिव Tubular secretion, ठीक है, और तीसरा जो स्टेप होता है वो होता है एक्टिव या फिर पैसिव ट्यूबुलर रीएब्जॉर्प्शन। ठीक है, तो सबसे पहले क्या होता है, हमारा जो ब्लड होता है, ठीक है, ये हमारे नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर है, ठीक है, ये हमारे नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर है, ये हमारा जो होता है ये होता है हमारा बोमन्स कैप्सूल या फिर ग्लोमेरुलस जिसको हम लोग बोलते हैं, ये वाला पार्ट, ठीक है, ये हमारा प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबुल है, ये लूप ऑफ हेनले है, ये डिस्टल ट्यूबुल है और ये हमारा कलेक्टिंग डक्ट है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या होता है कि जो ब्लड है वो हमारे ग्लोमेरुलस या फिर जो बोमन्स कैप्सूल है उसके थ्रू ब्लड का फिल्ट्रेशन होता है। ठीक है, फिल्ट्रेशन होने पे क्या होता है कि फिल्ट्रेशन होने पे जो ब्लड में जो भी ड्रग प्रेजेंट होती है वो या फिर जो और वेस्ट मटेरियल्स प्रेजेंट होती है वो ब्लड से फिल्टर होकर हमारे ये जो ट्यूब्यूल्स है इनमें आ जाते हैं। ठीक है, ये जो ग्लोमेरुलस है इसमें क्या होता है, ये जो एरो दिखाए हुए हैं यहाँ पे क्या है, ये पोर्स प्रेजेंट है, इन पोर्स के थ्रू फिल्ट्रेशन होता है और हमारे जो ड्रग्स या फिर जो एक्स्ट्रा जो वेस्ट प्रोडक्ट्स है वो इसके थ्रू फिल्ट्रेशन के थ्रू इन ट्यूब्यूल्स में आ जाते हैं। ठीक है, और जिन जिनका फिल्ट्रेशन नहीं हुआ है, ठीक है, <clears throat> जिन चीज़ों का फिल्ट्रेशन नहीं हुआ है वो हमारे यहाँ से ऐसे मूव होते हुए फिल्टर ना फिल्टर नहीं हुए वो तो अब यहाँ पे वो तो यहाँ से मूव होते हुए यहाँ पे इस कैपिलरीज में आ जाते हैं। ठीक है, इस वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज हमारी। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, अब हमारे ब्लड का तो फिल्ट्रेशन हो गया, ब्लड का फिल्ट्रेशन होने के बाद ड्रग्स हमारे ट्यूब्यूल्स में आ गए। ठीक है, अब कुछ जो ड्रग्स हैं वो ऐसे हैं जो यहाँ पे ब्लड ब्लड के फिल्ट्रेशन से हमारे यहाँ पे नहीं आ पाए थे। ठीक है, ब्लड के फिल्ट्रेशन के थ्रू हमारे ट्यूब्यूल्स में नहीं आए, तो उन ड्रग्स का क्या होगा, उन ड्रग्स का हमारा यहाँ पे क्या होगा कि रीएब्जॉर्प्शन होगा। ठीक है, अगर अब अगर सॉरी सीक्रेशन होगा, अगर जो ब्लड है ब्लड से ब्लड में से अगर कोई भी हमारा जो सब्सटेंस है, ठीक है, कोई भी केमिकल सब्सटेंस है या फिर कोई भी मॉलिक्यूल है, कोई भी ड्रग है, ठीक है, वो अगर ब्लड से अगर हमारे ट्यूब्यूल्स में मूव करे तो उसको हम लोग बोलेंगे सीक्रेशन। ठीक है, उसके अलावा एक और जो स्टेप होता है हमारा वो होता है हमारा रीएब्जॉर्प्शन। रीएब्जॉर्प्शन में क्या होता है कि कोई भी जो सब्सटेंस है जो कि हमारा गलती से फिल्टर हो गया है तो वो हमारे ट्यूब्यूल से वापस से ब्लड में मूव कर जाता है। ठीक है, ये हमारा होता है रीएब्जॉर्प्शन प्रोसेस। ठीक है, उसके अलावा ये उसके बाद ये प्रोसेस होने के बाद हमारा जो ड्रग है वो एक्सक्रीट हो जाएगा बॉडी में से, ठीक है। तो हम इन स्टेप्स को एक बार डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट स्टेप हमारा होता है glomerular filtration, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो ब्लड होता है उसका फिल्ट्रेशन होता है और ब्लड में से जो भी हमारा ड्रग्स है या फिर जो मेटाबोलाइट्स है या फिर जो भी वेस्ट प्रोडक्ट्स है वो सारे हमारे ब्लड से ट्यूब्यूल्स में आ जाते हैं, ठीक है। जो glomerular filtration रेट होती है वो होती है हमारी one twenty to one thirty M L per minute. Glomerular filtration rate यानी कि एक मिनट में हमारा जो हमारा जो किडनी है वो कितना ब्लड जो है वो फिल्टर कर रहा है, कितने ब्लड को फिल्टर कर रहा है एक मिनट में किडनी, उसको हम लोग बोलते हैं glomerular filtration rate, ठीक है। उसके बाद जो glomerular filtration है वो उन्हीं ड्रग्स का होगा जो नॉन प्रोटीन बाउंड होगी, ठीक है। सिर्फ यानी कि जो पोर्स प्रेजेंट है बोमन्स कैप्सूल में उनके थ्रू सिर्फ वही ड्रग्स जो है वो फिल्टर हो पाएगी जो कि नॉन प्रोटीन बाउंड है, क्योंकि प्रोटीन बाउंड ड्रग्स जो है उनका जो साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है। और जो पोर्स जो होते हैं हमारे बोमन्स कैप्सूल के वो इतने ज़्यादा बड़े नहीं होते कि उसके थ्रू हमारी जो प्रोटीन बाउंड ड्रग है वो फिल्टर हो सके, ठीक है। उसके बाद में जो ये जो फिल्ट्रेशन होता है ये दोनों तरह के ड्रग का होता है, लिपिड सॉल्युबल ड्रग्स का भी फिल्ट्रेशन होता है और लिपिड इनसॉल्युबल ड्रग का भी, यानी कि हमारे वाटर सॉल्युबल ड्रग जो है उनका भी फिल्ट्रेशन होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप है हमारा एक्टिव Tubular secretion. Secretion का मतलब होता है कि कोई भी जो हमारा ड्रग है या फिर कोई भी मेटाबोलाइट है या फिर कोई भी और सब्सटेंस है, अगर वो हमारे ब्लड से हमारे ट्यूब्यूल्स के अंदर मूव कर रहा है, ठीक है, तो उसको हम लोग बोलेंगे Tubular secretion, ठीक है। जो Tubular secretion होता है ये एक्टिव प्रोसेस होता है, यानी कि इसमें एनर्जी रिक्वायर्ड होती है और इसमें कैरियर कैरियर की जरूरत भी पड़ती है, ठीक है। यानी कि ड्रग को या फिर किसी भी और सब्सटेंस को ब्लड से हमारे हमारे ट्यूबल्स में मूव कराने के लिए एक कैरियर की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। इस और ये जो प्रोसेस है इसमें एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो ये जो कैरियर होते हैं, ठीक है, ये दो दो तरह के होते हैं, ठीक है। जो एक्टिव ट्यूबुलर सिक्रेशन होता है इसमें दो सिस्टम्स होते हैं सिक्रेशन के। पहला जो सिस्टम होता है वो ऑर्गेनिक एसिड्स या फिर अनायंस के ट्रांस सिक्रेशन के लिए होता है, ठीक है। यानी कि जो हमारा ऑर्गेनिक एसिड्स हैं या फिर जो अनायंस है उनके ब्लड से ट्यूबल्स में ट्रांसपोर्ट के लिए होता है, ठीक है। ऐसे ड्रग्स जो इस तरह के सिस्टम से ट्रांसपोर्ट होती है वो होती है हमारी पेनिसिलिन हो गई, हमारी सैलिसिलेट हो गई, ग्लूकोरोनाइड्स हो गई, सल्फेट्स हो गई, ठीक है। और इसमें जो हमारा जो हमारा ट्रांसपोर्टर इसमें जो रिक्वायर्ड होता है, जो ट्रांसपोर्टर इस तरह के इन, इस तरह के सिस्टम में इन्वॉल्व होता है, यानी कि ऐसा जो कि हमारे ऑर्गेनिक एसिड्स या फिर अनायंस को ब्लड से ट्यूब्यूल्स में मूव कराता है, उस तरीके का ट्रांसपोर्टर इसमें जो इन्वॉल्व होता है वो होता है हमारा O A T P, organic anion transporting polypeptide, ठीक है। उसके अलावा जो दूसरा होता है हमारा वो होता है system for secretion of organic bases या फिर कटायंस, ठीक है। इस तरह इस तरह की जो सिक्रेशन होता है इसमें क्या होता है कि कटायंस जो है वो हमारे ब्लड से हमारे ट्यूब्यूल्स में जो है उनका मूवमेंट होता है, ठीक है। और इस टाइप इस टाइप में जो इन्वॉल्व होता है ट्रांसपोर्टर वो होता है हमारा ऑर्गेनिक कटायन ट्रांसपोर्टर ओसीटी। जो ड्रग्स जो इस ऑर्गेनिक बेसिस या फिर कटायन वाले सिस्टम से सिक्रेट होती है उनके एग्जाम्पल्स हैं हमारे मॉर्फिन, हेक्सामेथोनियम, ठीक है। उसके अलावा एंडोजिनस अमीन्स होते हैं जैसे हमारे हिस्टामिन, कॉलिन, कैटेकोलामाइंस, ये सभी इस सिस्टम के थ्रू हमारे सीक्रेट होते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप है हमारा ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन, ठीक है। इस स्टेप में क्या होता है कि जो भी हमारा जो कोई भी अगर सब्सटेंस है वो अगर गलती से फिल्टर हो गया है और बॉडी को उसकी ज़रूरत है लेकिन वो गलती से फिल्टर हो गया है, तो वो सब्सटेंस या फिर जो वो ड्रग है या फिर कोई भी जो मॉलिक्यूल है वो वापस से हमारे ब्लड से हमारे सॉरी जो हमारे ट्यूब्यूल्स हैं वहाँ से वो मूव करेगा ब्लड में, ठीक है। रीअब्जॉर्प्शन होता है किसी भी सब्सटेंस का ट्यूब्यूल से ब्लड में वापस से मूवमेंट करना, इसको हम लोग रीअब्जॉर्प्शन बोलते हैं, ठीक है। तो रीअब्जॉर्प्शन जो है वो लिपिड सॉल्युबल ड्रग्स का होता है और नॉन पोलर ड्रग्स का होता है, ठीक है। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं कि ड्रग के excretion से पहले उसको पोलर फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं ताकि वो रीअब्जॉर्ब ना हो और उसका excretion जो है वो हो जाए, ठीक है। उसके अलावा हमें पता है कि जो नॉन पोलर ड्रग्स यानी कि हमारी जो अनआयनाइज्ड ड्रग्स होती हैं वो भी हमारी रीअब्जॉर्ब हो जाती हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे एग्जांपल देके समझाया हुआ है कि वीक बेसिस जो है वो लेस एब्जॉर्ब होते हैं एसिडिक यूरिन में, ठीक है। यानी कि अगर यूरिन का पीएच जो है अगर वो एसिडिक होता है तो वीक बेसिस जो है वो लेस एब्जॉर्ब होते हैं, क्योंकि वीक बेसिस जो है वो एसिडिक एनवायरनमेंट में जो है उनका आयोनाइजेशन हो जाता है और आयोनाइज होने के बाद वो रीअब्जॉर्ब नहीं होते हैं, ठीक है। वैसे वीक वीक एसिड्स का एग्जाम्पल दिया गया है कि वीक एसिड्स जो है वो लेस रीअब्जॉर्ब होते हैं एल्कलाइन एल्कलाइन यूरिन में, क्योंकि वीक एसिड्स जो है वो एल्कलाइन एल्कलाइन यूरिन में है ना आयोनाइज हो जाते हैं, ठीक है, और जिसकी वजह से उनका रीअब्जॉर्प्शन नहीं होता है फिर, ठीक है। तो ये जो ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन है ये भी फर्दर दो क्लासेस में इसको डिवाइड किया गया है। पहला जो है हमारा वो है हमारा एक्टिव ट्यूबुलर, यहाँ पे सिक्रेशन नहीं आएगा, यहाँ पर रीअब्जॉर्प्शन आएगा। पहला जो है हमारा वो है एक्टिव ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन और दूसरा जो है हमारा पैसिव ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन, ठीक है। एक्टिव ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन में क्या होता है कि जो हमारी ट्यूब्यूल्स होती हैं, ट्यूब्यूल्स में से ब्लड में हमारा जो ड्रग है या फिर कोई भी जो मॉलिक्यूल है उसका ट्रांसपोर्ट होता है और इस ट्रांसपोर्ट के लिए किसी भी कैरियर की हमको ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। कैरियर की हेल्प से ही हमारा जो ये जो ड्रग या फिर कोई भी और सब्सटेंस है, ठीक है, असेंशियल न्यूट्रिएंट्स या फिर कोई भी एंडोजेनस सब्सटेंस है, ठीक है, जिसको हमको हमारे ट्यूब्यूल में से ब्लड में ट्रांसपोर्ट करना है तो उस ट्रांसपोर्ट के लिए हमको कैरियर की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। ऐसे ड्रग्स जो कि एक्टिव ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन के थ्रू जिनका एब्जॉर्प्शन रीअब्जॉर्प्शन होता है वो हमारे एंडोजेनस सब्सटेंस होते हैं, जैसे या जैसे या फिर न्यूट्रिएंट्स होते हैं जिन जिनकी ज़रूरत होती है बॉडी को और वो गलती से हमारी फिल्टर हो चुके होते हैं, ठीक है। तो उनके एग्जाम्पल्स हमारे ग्लूकोज हो गए, जैसे वाइटामिन हो गए, अमीनो एसिड्स हो गए, ठीक है। और कुछ ड्रग्स, बहुत कम ड्रग्स है जिनका एक्टिव ट्यूबुलर सिक्रेशन होता है। एक ऐसी ड्रग का एग्जाम्पल है हमारा ऑक्सोप्यूरिनॉल, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा आता है passive tubular secretion. Passive tubular tubular secretion का हमारा पैसिव ट्यूबुलर सिक्रेशन जो है वो एक्सोजेनस सब्सटेंसेस का होता है, ठीक है, यानी कि सब्सटेंसेस का जो बाहर से बॉडी में एडमिनिस्टर करे गए हैं, बॉडी में पहले से प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। तो एक्सोजेनस सब्सटेंस का होता है पैसिव ट्यूबुलर सिक्रेशन, ठीक है। ड्रग्स जो है वो भी एक्सोजेनस सब्सटेंस ही है और उनका भी पैसिव ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन नहीं होता है, ठीक है। ऐसे ड्रग का पैसिव ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन होता है जो कि हमारी नॉन आयनाइज्ड है और जो लिपोफिलिक है, ठीक है।
उसके बाद आता है रीनल क्लियरेंस। और रीनल क्लियरेंस का मतलब होता है कि वो वॉल्यूम किसी भी बॉडी फ्लूइड का जिसमें से ड्रग जो है वो रिमूव हो चुकी है एक स्पेसिफिक टाइम के अंदर, ठीक है। यानी कि एक स्पेसिफिक टाइम के अंदर कितना वॉल्यूम जो है ब्लड का या फिर प्लाज्मा का जिसमें से ड्रग जो है वो रिमूव हो चुकी है, ठीक है।
अगर हम लोग एग्जाम्पल से समझे तो सपोज़ ये हमारा फिफ्टी एम एल ब्लड है, इस फिफ्टी एम एल ब्लड में ड्रग प्रेजेंट है, ठीक है। अब इस फिफ्टी एम एल ब्लड में से एक मिनट में या फिर एक घंटे में या फिर किसी एक स्पेसिफिक टाइम में कितना वॉल्यूम जो है ब्लड का ऐसा होगा जिसमें से ड्रग जो है वो रिमूव हो चुका होगा, वो होगा हमारा रीनल क्लियरेंस, ठीक है। रीनल क्लियरेंस कैलकुलेट करने का फॉर्मूला होता है rate of urine excretion upon plasma drug concentration, ठीक है। रेट ऑफ यूरिन excretion का जो फॉर्मूला होता है वो फर्दर होता है rate of filtration plus rate of secretion minus rate of reabsorption upon plasma concentration. Renal clearance ratio का जो फॉर्मूला होता है वो होता है clearance of drug upon clearance of creatinine और इनुलिन, यानी कि जो क्लियरेंस हमारे पास ड्रग का आया वो और जो क्लियरेंस है हमारा क्रिएटिनिन या फिर इनुलिन का, ठीक है, इसका जो रेशियो होता है इसको हम लोग बोलते हैं रीनल क्लियरेंस रेशियो।
उसके बाद नेक्स्ट है फैक्टर्स अफेक्टिंग renal excretion. तो ऐसे कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो रीनल excretion को इफेक्ट करते हैं? तो फर्स्ट जो है इसमें वो है physico chemical properties of the drug. तीन तरह की फिजिको केमिकल प्रॉपर्टीज है इसमें। पहला जो है हमारा मॉलिक्यूलर वेट है। अगर ड्रग है या फिर जो मेटाबोलाइट्स फॉर्म हुए हैं या फिर और भी कोई सब्सटेंस है जिसका excretion होना है, अगर उसका molecular weight less than three hundred daltons है तो उसका जो excretion होगा वो यूरिन के थ्रू होगा, ठीक है। अगर जो मॉलिक्यूलर वेट है वो three hundred to five hundred daltons है तो जो excretion होगा वो यूरिन के थ्रू भी हो सकता है और बाइल के थ्रू भी हो सकता है, ठीक है। और अगर ग्रेटर देन फाइव हंड्रेड डाल्टन्स उसका मॉलिक्यूलर वेट होगा तो excretion जो होगा वो बाइल के थ्रू होगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट लिपिड सॉल्युबिलिटी की। तो लिपिड सॉल्युबिलिटी हम हमने देखा कि जो भी हमारे जो ड्रग्स हैं, ठीक है, वो अगर लिपिड सॉल्यूबल होती है तो उनका रीअब्जॉर्प्शन हो जाता है, जिसकी वजह से उनका excretion नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा है पीके यानी कि डिग्री ऑफ आयनाइजेशन। तो हमने देखा था कि जो हमारे वीक एसिड्स होते हैं वो बेसिक एनवायरनमेंट में लेस रीअब्जॉर्ब होते हैं, क्योंकि जो वीक एसिड्स होते हैं वो बेसिक एनवायरनमेंट में आयनाइज हो जाते हैं, ठीक है। और जो हमारे वीक एसिड्स होते हैं वो बेसिक एनवायरनमेंट में बेसिक या फिर बेसिक यूरिन में आयनाइज हो जाते हैं, तो उनका रीअब्जॉर्प्शन जो है वो कम होता है और उनका excretion ज़्यादा होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा है प्लाज्मा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ड्रग। तो जितना ज़्यादा प्लाज्मा में कॉन्सेंट्रेशन होगा ड्रग का उतना ही ज़्यादा ड्रग का excretion होगा। उसके बाद नेक्स्ट डिस्ट्रीब्यूशन, <clears throat> जितना ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूशन होगा ड्रग का उतना ही कम उसका excretion होगा। और बाइंडिंग कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ड्रग के बारे में हमने देखा था कि जो ड्रग प्रोटीन बाउंड होगी उसका फिल्ट्रेशन नहीं हो पाएगा, वो ट्यूबुल्स में नहीं आ पाएगी, क्योंकि उसका मॉलिक्यूलर साइज जो है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है, इसकी वजह से उसका excretion नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट आता है ब्लड फ्लो टू किडनी। तो जितना ज़्यादा ब्लड फ्लो होगा किडनी में उतना ज़्यादा उसका excretion होगा। उसके बाद नेक्स्ट बायोलॉजिकल फैक्टर्स है, जैसे हमारे एज हो गया, सेक्स हो गया, ठीक है। renal excretion जो होता है वो टेन परसेंट कम होता है फीमेल्स में एज़ कंपेयर टू मेल्स, और जो रीनल फंक्शंस होते हैं <clears throat> न्यूबॉर्न्स के वो thirty to forty percent less होते हैं एज़ कंपेयर टू एडल्ट्स, ठीक है। इसलिए उनका जो इसलिए जो न्यूबॉर्न्स होते हैं उनका जो excretion होता है, excretion उनमें कम होता है ड्रग्स का, ठीक है। और उसके बाद में ओल्ड एज में जो जीएफआर जो होता है वो रिड्यूस हो जाता है, तो जीएफआर रिड्यूस हो जाएगा तो जितना कम जीएफआर होगा तो कम जो है ब्लड का फिल्ट्रेशन होगा, ठीक है, तो कम excretion होगा हमारे ड्रग्स का, ठीक है। इसकी वजह से क्या होता है, स्लो excretion की वजह से जो हाफ लाइफ होती है ड्रग के वो भी बढ़ जाती है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा है डिजीज स्टेट, रीनल इम्पेयरमेंट। इसमें है कि अगर किडनी का जो डिसफंक्शन हो जाता है, किडनी अगर अपना फंक्शन प्रॉपरली परफॉर्म नहीं कर पाती है तो उसकी वजह से भी excretion जो है, एलिमिनेशन जो है ड्रग का वो इफेक्ट होता है, ठीक है। रीनल फेलियर्स के कुछ कॉजेज दिए गए हैं इसमें, जैसे हमारा हाइपरटेंशन हो गया, डायबिटीज़ मेलाइटस हो गया, ठीक है। उसके अलावा हाइपोवोलेमिया हो गया, ठीक है। हाइपोवोलेमिया होता है decrease blood supply to kidneys, अगर ब्लड सप्लाई कम होगी किडनीज में तो कम ब्लड आएगा, और कम ब्लड आएगा तो कम ब्लड का फिल्ट्रेशन होगा, इसकी वजह से कम ड्रग का excretion होगा हमारी बॉडी में। पॉलीनेफ्राइटिस मतलब कि जो हमारी किडनी है उसका इन्फ्लामेशन होना, ठीक है। उसके बाद में हम लोग हमारा renal excretion खत्म हो चुका है, अब हम लोग देखते हैं नॉन renal excretion. तो इसमें सबसे पहले जो है excretion थ्रू स्किन या फिर Skin excretion. तो इसमें फ्री ड्रग्स जो होती हैं या फिर अनआयनाइज्ड ड्रग्स जो होती हैं और लिपोफिलिक ड्रग्स जो होती हैं वो पैसिव पैसिव डिफ्यूजन के थ्रू एक्सक्रीट होती है हमारे स्वेट में, ठीक है। एग्जाम्पल्स ऐसे ड्रग्स का जिनका स्किन के थ्रू excretion होता है वो होता है हमारे benzoic acid, salicylic acid, alcohol और एंटीपायरिन। उसके बाद Mammary excretion यानी कि लैक्टेशन, लैक्टेशन के टाइम पर जो मिल्क हमारे मदर जो है वो फीड करती है बेबी को, उस मिल्क से कुछ ड्रग एक्सक्रीट होती है। तो कौन सी ड्रग एक्सक्रीट होती है, जो फ्री फ्री ड्रग होती है, यानी कि जो प्लाज्मा प्रोटीन से बाउंड नहीं होती है, ठीक है। फ्री ड्रग, अनआयनाइज्ड ड्रग और लिपिड सॉल्युबल ड्रग जो होती है वो उनका डिफ्यूजन होता है मिल्क में, ठीक है।
ऐसे ड्रग्स इनका मिल्क के थ्रू excretion होता है, उनके एग्जांपल्स हमारे chloramphenicol, diazepam, heroin, methadone, propylthiouracil, tetracycline, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है Salivary excretion. कुछ ड्रग ऐसे भी होते हैं इसका excretion जो है वो सलाइवे के थ्रू होता है, तो अनआयनाइज्ड लिपिड सॉल्युबल ड्रग्स जो होती है उनका excretion होता है सलाइवे के थ्रू। उसके एग्जाम्पल्स है कैफीन, फिनाइटोइन, थियोफाइलिन, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट है हमारा Pulmonary excretion यानी कि लंग्स के थ्रू excretion. तो गैसेज जो गैसेज और जो वॉलेटाइल सब्सटेंसेस होती हैं उनका जो excretion होता है वो लंग्स के थ्रू होता है हमारे, ठीक है।
Enters primarily through respiratory route are expected to excreted by exhaled air, यानी कि जिन ड्रग्स को हम लोग हमारी बॉडी में रेस्पिरेटरी रूट यानी कि इनहेलेशन के थ्रू जिन ड्रग्स को हम लोग लेते हैं उनका जो excretion होता है वो एक्सहेल्ड एयर में होता है, ठीक है। उसके बाद जो Pulmonary excretion है वो हमारी सॉल्युबिलिटी, Pulmonary excretion पे सॉल्युबिलिटी का काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट होता है। अगर हम लोग एग्जांपल की बात करें तो नाइट्रस नाइट्रस ऑक्साइड जो होती है वो काफ़ी कम सॉल्युबल होती है ब्लड में, इसलिए उसका excretion जो होता है एक्सहेल्ड एयर के थ्रू वो काफ़ी फास्ट होता है। जबकि अगर हम लोग बात करें अल्कोहल की तो अल्कोहल जो होती है उसकी हाई सॉल्युबिलिटी होती है ब्लड में और टिश्यूज़ में, ठीक है, इसलिए उसका जो excretion होता है वो काफ़ी स्लो होता है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा Billiary excretion. तो Billiary excretion में जो ट्रांसपोर्टर्स इन्वॉल्व होते हैं वो होते हैं हमारे ऑर्गेनिक अनायन ट्रांसपोर्टिंग पॉलीपेप्टाइड्स को हम लोग ओ ई टी पी बोल सकते हैं, और P glycoprotein transporting systems involve होते हैं जो कि हमारे हिपेटोसाइट्स में प्रेजेंट होते हैं, यानी कि लीवर के सेल्स में प्रेजेंट होते हैं। और ये जो ट्रांसपोर्टर्स होते हैं ये क्या करते हैं, ड्रग्स को और उनके मेटाबोलाइट्स को सीक्रेट करते हैं बाइल में, ठीक है। ठीक है, सबसे पहले क्या होता है कि हमारा जो लीवर होता है, हमें पता है ये लीवर जो है वो लीवर से बाइल सीक्रेट होता है, ठीक है। इस बाइल में जो ड्रग्स या फिर मेटाबोलाइट्स हैं, ठीक है, इनको सीक्रेट का काम करना करने का काम कौन करता है, ये होता है हमारे ट्रांसपोर्टर्स का काम, जैसे हमारे ओ ई टी पीज हो गए, ठीक है, ग्लाइकोप्रोटीन ट्रांसपोर्टिंग सिस्टम हो गए, ठीक है। ये सब सिस्टम क्या करते हैं कि जो ड्रग होती है इन इन ड्रग या फिर जो इनके मेटाबोलाइट्स होते हैं इनको बाइल में सिक्रेट करते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद ये बाइल जो है वो गॉल ब्लेडर में जाता है, गॉल ब्लेडर में जाके स्टोर हो जाता है, फिर ये जाके जी आई टी में जाता है, ठीक है। फिर जी आई टी के थ्रू जो ड्रग होती है इसका excretion हो जाता है in the form of faeces या फिर स्टूल्स, ठीक है। यानी कि हमारा जो बाइल है वो एक्सक्रीट हो जाता है in the form of faeces या फिर स्टूल्स, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि जो हमारा ड्रग होता है ये पहले हमारा बाइल में आया, बाइल से फिर ये गॉल ब्लेडर में गया, गॉल ब्लेडर से जी आई टी में गया, जी आई टी में आने के बाद ये वापस से हमारा लीवर में आ जाता है, फिर वापस से ये बाइल जो है वो लीवर से हमारे गॉल ब्लेडर में जाएगा, फिर जी आई टी में जाएगा, ठीक है। तो इस तरह का जो मूवमेंट होता है जी आई टी से लीवर में मूवमेंट किसी भी वो बाइल का, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं Enterohepatic circulation, ठीक। तो हमारे ऑर्गेनिक एसिड्स और बेसेस जो होते हैं, लिपोफिलिक ड्रग्स जो होती हैं, स्टेरॉइड्स जो होते हैं, लार्ज मॉलिक्यूल्स जो होते हैं, इन सब का excretion होता है हमारे Billiary excretion के थ्रू, ठीक है। ड्रग्स जो इस रूट से एक्सक्रीट होती है उनका एग्जाम्पल है एम्पेसिलिन, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स, ठीक है। उसके अलावा हमारा एक और टाइप का excretion होता है जिसको हम लोग बोलते हैं Gastrointestinal excretion, ठीक है, जी आई टी excretion. इस टाइप के excretion में क्या होता है कि हमारी जो ड्रग्स होती है वो डायरेक्टली इंटेस्टाइन में सीक्रेट हो जाती है, ठीक है, और फिर इंटेस्टाइन से वो फिर फीसेस और जो हमारी स्टूल्स है उसके फॉर्म में एक्सक्रीट हो जाती है बॉडी से, ठीक है। Billiary excretion में क्या हो रहा है कि Billiary excretion में जो ड्रग है वो पहले बाइल में आ रही है, फिर बाइल से वो गॉल ब्लेडर में जा रही है, फिर हमारे इंटेस्टाइन में जा रही है, फिर एक्सक्रीट हो रहा है वो बाइल हमारी बॉडी से। लेकिन हमारे जो Gastrointestinal ट्रैक्ट excretion है इसमें क्या होता है कि ड्रग जो होती है वो डायरेक्टली हमारी इंटेस्टाइन में जाती है और इंटेस्टाइन के थ्रू फिर वो फीसेस या फिर स्टूल्स के फॉर्म में एक्सक्रीट हो जाती है, ठीक है।
तो ऐसे ड्रग्स जिनका Gastrointestinal excretion होता है उनके एग्जांपल्स हैं हमारे निकोटीन और क्विनिन, ठीक है। So this is the end of the video. हमारा चैप्टर जो है वो खत्म होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching.